Hello student, welcome to college book. इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएससी, बीए, बीकॉम, बीबीए या बीसीए, आर्ट्स साइंस के जो भी सब्जेक्ट हैं सारे, उन पेपर में जो ग्रेस है वो किस बेस पे लगती है, कितने नंबर की ग्रेस लगती है और क्या सभी पेपर में ग्रेस लग सकती है, तो इसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि आ, मैं बी एस सी का बताऊंगी, उसी के बेस पे बी ए का रहेगा, बस नंबर का चेंज रहता है, उसी बेस पे बी कॉम का रहेगा। आप अपने नंबर के अकॉर्डिंग फिर देख सकते हो कि आपके जो कितने नंबर की ग्रेस लग सकती है और किस किस पेपर में जो है वो ग्रेस लग सकती है। तो यहाँ सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि बीएससी फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो या थर्ड ईयर हो, तीनों में ऐसे BA first second third, BCom first second and third, ठीक है। तो पीसीएम फिजिक्स मैथ्स और फिजिक्स और केमिस्ट्री के जैसे ही पेपर होते हैं बॉटनी और जूलॉजी के, वही सेम नंबर होता है उनका भी। तो देखो फिजिक्स में तीन पेपर होते हैं, केमिस्ट्री के थ्री पेपर और मैथ्स के भी थ्री पेपर होते हैं। केमिस्ट्री के first paper thirty three, thirty three and thirty four, total सौ नंबर का होता है। केमिस्ट्री का भी सेम वही thirty three, thirty three, thirty four, सौ नंबर का। मैथ्स का होता है forty, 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 one twenty का पेपर और थर्टी नंबर प्रैक्टिकल। इन दोनों के जो प्रैक्टिकल है वो फिफ्टी फिफ्टी नंबर के होते हैं। तो यहाँ हम सिर्फ थ्योरी की बात करेंगे, प्रैक्टिकल की बात नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं कि जैसे कि पास होने के लिए हमें सौ में से छत्तीस नंबर, छत्तीस परसेंट, यानी कि जितने भी नंबर का पेपर है, चाहे वो पचास नंबर का हो चाहे सेवेंटी फाइव नंबर का हो, हमें पास होने के लिए थर्टी सिक्स परसेंट, अगर सेवेंटी फाइव का है तो सेवेंटी फाइव का थर्टी सिक्स परसेंट हमें पासिंग मार्क्स चाहिए, सौ का है तो सौ का थर्टी सिक्स परसेंट और वन ट्वेंटी का है तो वन ट्वेंटी का थर्टी सिक्स परसेंट हमें पास होने के लिए चाहिए। तो जैसे सौ नंबर का पेपर है तो यहाँ छत्तीस हमें पास के लिए चाहिए, छत्तीस और वन ट्वेंटी में है, इसमें लगभग फोर्टी टू, फोर्टी फोर या फोर्टी फाइव के समथिंग हमें नंबर चाहिए होते हैं पासिंग मार्क्स तीनों पेपर को ऐड करके। इसमें चाहे आप दोनों पेपर से आप थर्टी सिक्स नंबर बना लो या तीनों पेपर के बारह बारह से थर्टी सिक्स, या आप चाहो तो दो पेपर को ऐड करके थर्टी सिक्स, तीसरे पेपर में जीरो नंबर हो तो भी आप यहाँ पर पास हो जाओगे। अब बात हो रही है यहाँ पर ग्रेस कब लगती है, तो देखो ग्रेस लगती है कि फर्स्ट ईयर में हमारे पास कंपलसरी चार सब्जेक्ट होते हैं। फर्स्ट होता है Hindi, English, EVS and computer, ये चार पेपर होते हैं, ये कंपलसरी पेपर होते हैं। इनको आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स लाने होते हैं। ये पेपर ये होता है सौ नंबर का, सौ नंबर का और ये भी सौ नंबर का और ये होता है लगभग साठ नंबर का, ठीक है। अब इस साठ नंबर में से आपको थर्टी सिक्स परसेंट लाने होते हैं, तो वही छत्तीस, छत्तीस, छत्तीस और सिक्सटी का जो है हमें थर्टी सिक्स परसेंट नंबर लाना होता है। अब ग्रेस की बात करें तो ग्रेस कब लगती है, जब आपके फर्स्ट ईयर में ये जो कंपलसरी पेपर हैं ये क्लियर हो, चारों कंपलसरी पेपर अगर आपके क्लियर हैं तो आपके इन सब्जेक्ट्स में किसी में भी अगर पासिंग मार्क्स में कमी है, that means मानो कि फर्स्ट जो पेपर है इसमें हमें थर्टी फाइव नंबर मिले तीनों पेपर को ऐड करके। अगर एक नंबर और मिलता तो हम क्या करते, पास हो जाते, बट यहाँ पर सिर्फ नंबर आए हैं थर्टी फाइव। इन केस अगर आपकी कंपलसरी चारों पेपर क्लियर हैं तो एक नंबर की आपकी क्या लग जाएगी, ग्रेस लग जाएगी। वही सेम यदि आपके छत्तीस में की बजाय तीस नंबर आए हैं पास, अब हमें पासिंग मार्क्स के लिए छत्तीस नंबर चाहिए, लेकिन हमें नंबर आए हैं कितने, थर्टी, तीनों पेपर को ऐड करके सिक्स नंबर की कमी रह गई पास होने में। तो अगर आपके चारों पेपर क्लियर हैं कंपलसरी तो सिक्स नंबर की यहाँ पर आपके ग्रेस लग जाएगी। अब ग्रेस लगती कितने नंबर तक की है, तो bsc me grace lgti hai, जैसे कि आपके तीन तीन तीनों सब्जेक्ट के तीन तीन पेपर हैं तो यहाँ पर टोटल पेपर हो गए हमारे पास नाइन, तो लास्ट जो है वो नाइन नंबर तक की आपकी ग्रेस लग सकती है, और वो भी कब, जब कंपलसरी पेपर क्लियर हो तो। अगर कंपलसरी पेपर क्लियर नहीं है तो आपकी ग्रेस नहीं लगेगी, उस कंडीशन में आपकी बैक लग जाएगी। दूसरी चीज कि कंपलसरी पेपर भी क्लियर है लेकिन आपकी पासिंग मार्क्स में दस नंबर की कमी है, दस नंबर यानी कि नौ नंबर से अगर ज़्यादा आप नंबर से आप फेल हो रहे हो उस कंडीशन में आपके बैक लग जाएगी, ठीक है। उस कंडीशन में आपके बैक लग जाएगी तो वो पेपर आपको वापस करना पड़ेगा। और जो है ग्रेस है वो किसी भी सब्जेक्ट में लग सकती है, वो फिजिक्स के तीनों हो सकते हैं, केमिस्ट्री के तीनों पेपर हो सकते हैं और मैथ के तीनों पेपर हो सकते हैं, या फिर हो सकता है एक मैथ एक केमिस्ट्री, इस बिल्कुल ऐसे भी हो सकता है, तीनों में से कोई भी साथ में हो सकता है, एक मैथ एक केमिस्ट्री और एक फिजिक्स। नौ नंबर तक की ग्रेस लग जाएगी अगर ये जो है तीनों पेपर क्लियर हैं। ये क्लियर नहीं है तो फिर उस कंडीशन में आपके बैक लग जाएगी। नौ से ज़्यादा नंबर से अगर आप फेल हो रहे हो, मीन्स नौ दस नंबर की कमी या ग्यारह नंबर की कमी है, उस कंडीशन में जिस भी सब्जेक्ट में उन नंबर्स की कमी है उस सब्जेक्ट में आपके बैक लग जाएगी, यदि एक ही सब्जेक्ट में है तो। अगर अलग-अलग सब्जेक्ट में आपके नंबर कम आ रहे हैं थर्टी सिक्स परसेंट से, उस कंडीशन में आप फेल हो जाओगे, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.